हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन विदेश जाएगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन कहानी लिखेगा, कौन फिल्म बनाएगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, कौन कृषि भूमि खरीदेगा, प्रॉपर्टी किसको खरीदने का योग बन रहा है, वाहन कौन खरीदेगा, शुभ कार्य किसके घर में होगा, सारी बात मैं बताऊंगा। आपको सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, ये सारी बातें बताऊंगा। और किस अंक के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आज आपके सारे कार्य संपन्न होंगे। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। आपके कर्म क्षेत्र में बड़े लेवल पर परिवर्तन का योग बन रहा है। आज आपको मानसिक प्रसन्नता मिलेगी। जो आपने ऋण लिया हुआ है उस ऋण से मुक्ति मिलेगी। जो आपकी योजनाएं हैं लाभकारी होगी। जो प्लानिंग करेंगे, जो इमेजिनेशन करेंगे, वह रियलिटी में बदलने की संभावना बन रही है। रोग और शत्रु परास्त होंगे। यदि आप कोई पूंजी व्यापार में निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन मिलेगा। सेहत को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है तो सेहत पर ध्यान देने की जरूरत है। माता पिता का स्वास्थ्य उत्तम होगा, प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने का अवसर मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, विवादों से दूर रहना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, उपाय आपको ये करना है कि लाल चंदन का तिलक लगावें और हनुमान जी की आराधना करें। गाय को रोटी गुड़ खिलाना न भूलें। शुभ अंक है एक, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि की जातक है, आज आपके घर में आंतरिक कलह से मन उद्विग्न रहेगा, तो आप कलह वगैरह से बचें और पारिवारिक स्थिति को कैसे सुलझाए जिस पर आपको ध्यान रखने की जरूरत है। आपकी जो भी समस्याएं हैं आज उसका समाधान होने का योग बन रहा है, लाभ का प्रबल योग बन रहा है। संततियों का सुख मिलेगा, धर्मार्थ कार्यों में रुचि बढ़ेगी, व्यापार में उतार चढ़ाव होने से मन थोड़ा उद्विग्न हो सकता है। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, माता पिता का सुख मिलेगा, दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, पत्नी को नौकरी मिलने से मन प्रफुल्लित रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, बहसबाजी में समय न गंवाएं, कंक्रीट कार्य करने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, भगवान भोलेनाथ की आराधना करें और उनको चावल और दूध अर्पित करें, साथ में एक बेलपत्र अर्पित करें, जिससे आपका मनोरथ पूर्ण हो। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि अपनी महत्वाकांक्षाओं को कार्य रूप में परिणत करें, समय आपका अनुकूल है। अपने जो पारिवारिक जन हैं, भाई बंधु हैं, उनके व्यवहार में आपके प्रति सुधार होगा। तीर्थाटन का अगर आपने प्लान किया हुआ है तो आपको तीर्थ यात्रा करने का योग बनेगा। देशाटन हो सकता है। राजनीतिज्ञों के लिए समय बहुत अच्छा है। आज आपको किसी बड़े प्रशासनिक अधिकारी से सहयोग मिलेगा, राजनीतिज्ञों से लाभ मिलेगा। आपके कर्म क्षेत्र में बदलाव की भी संभावना बन रही है। आज आपको चतुर्दिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी, व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी। यदि भाई बहन के लिए कोई बड़ा कार्य करने की योजना बना रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है और आपका दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा। बच्चों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा।
सावधानी क्या बरतनी है? अपने व्यवहार और स्वभाव और आचरण पर ध्यान दें, किसी भी प्रकार की कंट्रोवर्सी से बचें। उपाय क्या करना है? भगवान श्री गणेश जी की आराधना करें, गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें, गणेश चालीसा का पाठ करें, ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होंगे। आज आपका जो भी अधूरा कार्य पूर्ण होगा। आज आपके अपने जो जहां नौकरी करते हैं वहां लोगों से संबंध अच्छे होंगे। आपके कार्यों में उतार चढ़ाव आ सकता है, थोड़ा विरोधी सक्रिय हो सकते हैं। पैतृक संपत्ति में लाभ मिलेगा। सेहत में सुधार होने से मन प्रसन्न रहेगा। यदि घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा। वाहन खरीद सकते हैं, कृषि भूमि खरीदने का अवसर मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है? किसी के बहकावे में ना आवे। और उपाय क्या करना है? उपाय आपको करना है कि भगवान भोलेनाथ की आराधना करें, ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करें। आपके लिए शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आलस्य का परित्याग करें, अपने कर्म क्षेत्र में लग जाइए। सेहत को लेकर के अलर्ट रहिए। पराक्रम से धन लाभ मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। और आज आपके जीवन में आज आपका जो समय चल रहा है परिवर्तन के लिए चल रहा है, तो बड़ा परिवर्तन हो सकता है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। शुभ कार्य होने की संभावना बन रही है। पत्नी के साथ आपके संबंध अच्छे होंगे। संततियों से आज आपको लाभ मिलेगा और कोई परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने की समाचार मिलेगा जो आपके लिए बेहतर होगा। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्से पर नियंत्रण करें। उपाय क्या करना है? सूर्यदेव को अर्घ देना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओम गृहिणी सूर्याय नमः अगर इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके लिए बेहतर सिद्ध होगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि की जातक हैं, आज आपके घर में किसी खास अतिथि के आगमन से आज आपके यहाँ प्रसन्नता का माहौल रहेगा। माता पिता तथा गुरुजनों के साथ आज आपका समय व्यतीत होगा, जो आपका मन काफ़ी जिससे प्रसन्न रहेगा। यदि अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। यदि आप नौकरी त्याग के लिए एफर्ट कर रहे हैं तो आज आपकी प्रतियोगी परीक्षा में बुलावा आ सकता है। यात्रा लाभदायक होगा, यात्रा से धन लाभ होगा, तीर्थाटन देशाटन होने की संभावना बन रही है। रोग और शत्रु से आज आपको मुक्ति मिलेगी। पिता का सुख मिलेगा। पत्नी की स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है। सावधानी क्या बरतनी है? अति उत्साह से कार्य बिगड़ सकता है, इसलिए अति उत्साह से कोई कार्य करने से बचें। उपाय क्या करना है? भगवान भोलेनाथ की आराधना करें, उनको सम्मी बेलपत्र अर्पित करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें।
अब शुभ अंक के साथ शुभ रंग है हरा, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। शुभ और मांगलिक कार्य होगा, रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, संततियों का सुख मिलेगा, माली हालत अच्छी होगी, परिवार में नए कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा और जो भी कार्य करते हैं बड़ों का राय लेके करें और पिता के कार्यों में या उनके टेरिटरी में कोई भी दखल अंदाजी न करें, वाद विवाद करने से बचें। अचानक धनागम का योग बन रहा, आपके पुराने मित्रों के मिलने से मन प्रफुल्लित रहेगा। पारिवारिक स्थिति शानदार होगी, धन धान की स्थिति अच्छी होते हुए दिख रही है। सावधानी क्या बरतनी है, आवेश में आके कोई कार्य न करें। उपाय क्या करना, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लें और आज आपको क्या करना है कि सफेद वस्तु का दान करें या दूध से बनी मिठाई दान करें। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है नीला, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलेगा। जो भी आज आप सौदा करेंगे या जो भी डील करेंगे वो लाभप्रद आपके लिए सिद्ध होगा। विद्यार्थियों के लिए यह समय सफलता का है। जब विद्यार्थी विदेश जाना चाहता है, पढ़ाई लिखाई के लिए कुछ बड़ा कार्य करना चाहता है, तो उसके एकेडमिक कैरियर के लिए आज का दिन बेहतर है। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है, आयात निर्यात से धन मिलेगा। सेहत को लेकर के थोड़ा तनाव की स्थिति बनी रहेगी। सावधानी क्या बरतने, विवादों से दूर रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, किसी भी कंट्रोवर्सी में न पड़े। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट इस मंत्र का जप करें, बंदरों को केला जरूर खिलावें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। बात करते हैं धनुराशि की। जो धनुराशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत ही शानदार है। नौकरी में पदोन्नत होगी, स्थानांतरण हो सकता है, जो भी आपके विरोधी हैं, शत्रु हैं, सब परास्त होंगे। आज आपको मन से आंतरिक प्रसन्नता मिलेगी, मित्रों की मदद से सफलता मिलेगी, उच्च अधिकारी का सहयोग मिलेगा, राजनीतिज्ञों से लाभ मिलेगा। शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा, संततियों की प्रगति से मन प्रफुल्लित रहेगा। शिक्षण कार्य से जुड़ने का अवसर मिलेगा। अगर शिक्षा के क्षेत्र में किसी भी प्रकार का प्रतियोगी परीक्षा दिए हैं या एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं या सोच रहे हैं कि कहीं नौकरी मिले, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा, उसमें आपको सफलता प्राप्त होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, उतावलेपन में आके कोई कार्य न करें। उपाय क्या करना है, भगवान भोलेनाथ की आराधना करें और भगवान विष्णु जी की पूजा करना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपके मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, पारिवारिक स्थिति शानदार होगी, यात्रा से धन लाभ होगा। व्यापार में अगर कोई भी पूंजी निवेश करते हैं तो अप्रत्याशित रूप से लाभ मिलते हुए दिख रहा है। नौकरी में साक्षात्कार के लिए बुलावा आ सकता है। आज आपका करीब लगता है कि आज आपका दिन आपके लिए इतना बेहतर है कि कहीं साक्षात्कार में सफलता मिलेगी, नौकरी मिलने की संभावना प्रबल है, जिसके नाते मन प्रसन्न रहेगा। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। कोई अच्छा समाचार मिलेगा, आपके पुराने मित्रों से मुलाकात होगी, जिससे मन प्रफुल्लित रहेगा। यात्रा तीर्थाटन देशाटन हो सकता है। कंस्ट्रक्शन के कार्यों से धन लाभ मिलेगा। रियल एस्टेट, माइंस, प्रॉपर्टी और ऑर्गेनिक के फील्ड में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। सावधानी का व्रत घर के विवादों से अपने को दूर रखें। उपाय क्या करना है? हनुमान जी की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। हनुमान चालीसा का ग्यारह बार पाठ करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक आज आपके कर्म क्षेत्र में बदलाव का दिख रहा है, कार्य पूर्ण होने की संभावना बन रही है। आज आपका मनोबल काफी हाई रहेगा। शुभ घटनाओं के घटने का प्रबल योग बन रहा है। सामाजिक स्थिति में मान सम्मान बढ़ेगा। धन की स्थिति अच्छी होगी, व्यापार में वृद्धि होगी। सेहत को लेकर के तनाव दूर होगा, सेहत में सुधार होगा। माता पिता की सेहत को लेकर के चिंता हो सकती है। माता और पत्नी के संबंधों में कटुता हो सकता है। घर की स्थिति में थोड़ा सा वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। शनि की साढ़े साती के नाते आज आपको अपने संबंधों में काफी उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। पता चलेगा क्या संबंधों का ज्ञान होगा, एक्सपोजर हो सकते हैं जिन संबंधों के प्रति आपकी बड़ी आस्था है। सावधानी क्या व्रत नहीं है? सावधानी ये व्रत नहीं कि विरोधियों से सावधान रहें। और उपाय क्या करना है? सुंदरकांड का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। मंदिरों को केला खिलावें और चना गुड़ खिलाना बेहतर होगा। काली वस्तु का दान कर सकते हैं। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए अच्छा है। रुका हुआ धन प्राप्त होगा। जो धन फंसा हुआ है, लगता है कि वापस नहीं आएगा, उसमें करीब 93% धन आपका रिकवरी होने की संभावना बन रही है। मान सम्मान मिलेगा, मन प्रसन्न रहेगा। भविष्य में जो भी योजनाएं बनाएंगे, योजनाएं आपकी सार्थक होगी। पूंजी निवेश करना लाभकारी होगा। शेयर ट्रेडिंग्स में अगर व्यापार करने की योजना बना रहे तो आपके लिए अच्छा है। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट का आयात निर्यात कर सकते हैं। अचानक धन लाभ हो सकता है और खर्च होने से मन चिंतित हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी उपलब्धि मिलेगी। पांडित्य कर में रुचि बढ़ेगी। प्रवचन के कार्यों से धन आएगा। ऑकल्ट साइंस में रुचि बढ़ेगी। अगर शिक्षा के क्षेत्र में बड़े लेवल पर कोई साक्षात्कार दिए हुए हैं तो उसमें आपका सिलेक्शन होने की संभावना बन रही है। उलझनों से बचें, सावधानी क्या बरतें, उलझनों में न रहे, तनाव न पालें। उपाय क्या करना है? भगवान विष्णु जी के सहस्त्र नाम का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पिंक, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 13 सितंबर 2024। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन, उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपका चतुर्दिक विकास हो, सुख समृद्धि है, ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा बढ़ोतरी हो। आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है चार। तो खास तौर से चार, तेरह, बाईस, इकतीस तिथि के जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है चार।
चार नंबर अपने आप में बड़ा रहस्यमय अंक है। या तो आदमी टॉप पर होता है तो बॉटम में होता है, बीच बीच में लोग नहीं रहते और जीवन में संघर्ष करके काफ़ी आगे बढ़ते हैं। संघर्षों से इनका बड़ा गहरा रिश्ता होता है, संघर्ष से घबराते नहीं हैं, प्रतिकूल परिस्थिति में इनका हौसले बुलंद होते हैं। व्यक्ति काफ़ी आगे बढ़ता है, रिस्क लेने में माहिर होता है और काफ़ी महत्वपूर्ण पद प्राप्त करता है। राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक दृष्टिकोण से व्यक्ति काफ़ी मानिंद होता है। देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपका जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक का जो कालखंड है आपके लिए काफ़ी अनुकूल है, गोल्डन है। इसमें प्रगति होगी, धन की स्थिति अच्छी होगी, विवाद समाप्त होंगे। अगर कोई न्यायालय में वाद विवाद चल रहा होगा तो उसमें आपको विजयश्री मिलेगी, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। पुनः सितंबर, अक्टूबर, नवंबर जैसे जो अंतिम चार महीने हैं वो आपके लिए थोड़ा सा स्ट्रगल का होगा, कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। हेल्थ को लेकर के भी थोड़ा तनाव की स्थिति बनी रहेगी। तो सावधानी क्या बरतनी, सावधानी बरतने की खान पान पर नियंत्रण रखें, हेल्थ पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है, हनुमान जी की आराधना करें और शनिवार के दिन सरसों के तेल का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। आज है दिन शुक्रवार। सनातन धर्म में और अपने भारतीय धर्म ग्रंथों में जो दिन शुक्रवार है बड़ा महत्वपूर्ण है। शुक्रवार का दिन खासतौर से देव दैत्य गुरु शुक्राचार्य का दिन है, उन्हीं के नाम पर इस दिन का नाम शुक्रवार पड़ा। खासतौर से आज के दिन काफ़ी महत्वपूर्ण है और कुंडली में अगर शुक्र ग्रह अच्छा है तो उसकी भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण होती है। व्यक्ति भेषज में जाता है, मेडिकल में जाता है, बड़े लेवल पर कार्य करता है, अच्छा धनवान होता है, पॉलिटिक्स के क्षेत्र में बड़ा कुछ करता है। तो देखा जाए तो शुक्र ग्रह की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। यदि कोई व्यक्ति व्यापार करना चाहता है, व्यापार नहीं हो पा रहा है, तो अपने शुक्र ग्रह को मजबूत करे, माता लक्ष्मी जी की आराधना करें, उसकी माली हालत अच्छी होगी। यदि आपके घर में धन नहीं रुक रहा है, धन को लेकर के दिक्कत है, तो क्या करें कि एक चुटकी चावल लेकर के और उसको पीले या लाल कपड़े बांध करके अपने उसमें रख दीजिए, जो तिजोरी है रख देंगे तो आपके पास धन की स्थिति अच्छी होगी। और इच्छित धन प्राप्त करने के लिए एक मंत्र मैं बता रहा हूँ, उसको लिख लीजिए, उससे आपको धन मिलेगा। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम महालक्ष्मी मम गृहे आगच्छ आगच्छ आगच्छ। इस मंत्र का अगर आप जप करते हैं तो आपको धन की कमी नहीं रहेगी और धन लाभ होते रहेगा। तो आप इस बात का ध्यान रखें।